तो इलेवन क्लास स्टार्ट करते हैं mathematics from NCERT chapter number third trigonometry. तो लास्ट वीडियो में मैंने लास्ट फर्स्ट एक्सरसाइज कंप्लीट करा दी थी, आज एक्सरसाइज स्टार्ट करता हूँ 3.2 एक्सरसाइज। पूरी एक्सरसाइज मैं एक ही वीडियो में सॉल्व कर दिखाऊंगा, इसलिए इसको देखिए, लिखिए, अभी कॉपी निकाल लीजिए, सारे टॉपिक अभी क्लियर हो जाएंगे, बस आप साथ में लिखते रहेगा और समझते रहेगा। चलिए स्टार्ट करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। तो फर्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे गिवन है कि find the value of the other five trigonometrical functions. तो टोटल हम लोग जानते हैं, टेंथ क्लास में पढ़ चुके हैं कि टोटल हमारे पास छह ट्रिग्नोमेट्रिकल फंक्शंस होते हैं, उनमें से एक गिवन है यहाँ पे अदर निकालने हैं। तो आप सोचें ऐसा टेंथ क्लास में भी था, लेकिन टेंथ क्लास में जो हमारे पास एंगल था वो फर्स्ट क्वाड्रेंट में ही लाई करता था, लेकिन इस बार ये एंगल जो होगा किसी भी क्वाड्रेंट में गिवन हो सकता है। अभी मुझे यहाँ क्वेश्चन में दे रखा है x lies in the third quadrant, लेकिन अब ये सोचने वाली बात है कि आखिर ये एंगल चेंज होने से क्या फर्क पड़ेगा। तो इसके लिए आपको एक छोटा सा समझाना चाहूंगा टॉपिक, जिससे आपको याद हो जाएगा कि कौन सी क्वाड्रेंट में कौन सी चीज़ पॉजिटिव होती है, कौन सी चीज़ निगेटिव होती है। ये जो चीज़ जानते हैं ग्राफिकली कि दो एक्सिस में ये फोर पार्ट्स में डिवाइड होता है। फोर पार्ट्स में first part is the first quadrant, second quadrant, third quadrant and the fourth quadrant. यह पता होगा first, second, third, fourth quadrant होता है। फर्स्ट क्वाड्रेंट की जो लिमिट होती है जीरो से नाइन्टी तक की होती है, सेकंड क्वाड्रेंट की लिमिट नाइन्टी से वन एट्टी तक की होती है और थर्ड क्वाड्रेंट की लिमिट वन एट्टी से टू सेवेंटी डिग्री तक होती है। फोर्थ की टू सेवेंटी से थ्री सिक्सटी तक की लिमिट होती है। फर्स्ट क्वाड्रेंट में सभी पॉजिटिव होंगे, चाहे साइन, कॉस, टेन, छः के छः रेशियो हमारे पॉजिटिव होंगे, लेकिन सेकंड क्वाड्रेंट में साइन और कॉसेक पॉजिटिव होगा। ये आपको डीपली अगर सीखना है तो मेरा फर्स्ट वीडियो आप देख सकते हैं, इस चैनल पर अवेलेबल है। उसे टोटल मैंने आपको ये डिस्क्राइब करके दिखाया है कि आखिर क्यों ये साइन और कॉस पॉजिटिव निगेटिव हो जाते हैं। अब उस वीडियो को देख लेंगे तो क्लियर हो जाएगा। अभी के लिए आप ये याद कीजिए कि फर्स्ट क्वाड्रेंट में ऑल पॉजिटिव, सेकंड क्वाड्रेंट में साइन पॉजिटिव, थर्ड क्वाड्रेंट में टेन पॉजिटिव, फोर्थ क्वाड्रेंट में कॉस पॉजिटिव। यानी कि शॉर्ट में अगर सीखना चाहें तो हम लोग कह सकते हैं ए एस टी सी। ये इस तरह से याद रख सकते हैं, A for all, S for sine, T for tan, C for cos, A S T C याद हो जाएगा। ए एस टी सी याद रखिए, आप कभी नहीं भूलेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन। तो फर्स्ट क्वेश्चन में मुझे यहाँ पे कॉस दे रखा है, अदर निकाल लें। चाहे आप पुराना मेथड लगा सकते हैं कि ट्रायंगल बनाया, तीनों साइड निकाल ली, पुट कर दी और आंसर आ गया, वो भी लगा सकते हैं, वो भी आपका एक मेथड है, उससे भी आंसर आ जाएगा। चाहे आप आइडेंटिटी से सॉल्व कर लें तो ठीक है, जैसे चाहे कर सकते हैं। चलिए मैं बेसिक क्वेश्चन कराता हूँ बेसिक मेथड से। तो क्या करते हैं, ट्रायंगल बना लेते हैं जो हाई स्कूल में टेक करते थे। तो मैंने राइट एंगल ट्रायंगल ले लिया है, काफ़ी इजी लगता है मेथड। तो ये एंगल हो गया एक्स, कॉस तो जानते हैं क्या होता है, इज बी अपॉन एच, तो b is negative one and the h is two. आप चाहे ये पॉजिटिव निगेटिव साइन अभी चाहे ना टेक करें, आखिर में लगा सकते हैं, तभी आपका आंसर माना जाए। तो ऐसा करते हैं अभी साइन हटा देते हैं, अभी मैं सिर्फ वन और टू ले लेता हूँ, ये ज़्यादा आपके लिए ईजी रहेगा समझने के लिए। अब निकाल लेते हैं डायरेक्टली यहाँ पे परपेंडिकुलर, तो कितना हो जाएगा बाई पाइथागोरस। तो चलिए मैं लिख के दिखाता हूँ बाई पाइथागोरस। तो क्या लगाएंगे, क्या निकालना है, पी, तो P square is equal to हो जाएगा H square minus B square. ये चीज़ तो सबको पता होगी मैंने क्या किया है, बेसिक चीज़ है, पढ़ चुके हैं काफ़ी आप लोग। तो कितना आ गया, थ्री आ गया। तो P square and the P is root three, तो यहाँ पे वैल्यू पुट कर देता हूँ रूट थ्री। अब आपको जो जो वैल्यू निकालनी है वो मैं निकालता हूँ। क्लियर हो गया मैंने क्या करना है, पहले कॉस की अकॉर्डिंग रेशियो टेक करना है, रेशियो को ट्रायंगल में वैल्यू को रिप्रेजेंट कर देना है, थर्ड साइड निकालनी है बाई पाइथागोरस, उसके बाद थर्ड के बाद जो आपको वैल्यू यहाँ पूछी गई है ऑल पूछी गई है सब निकाल सकते हैं। तो क्या करेंगे हम लोग, साइन निकालते हैं, sine x is equal to P upon H, उसके बाद टेन पी अपॉन बी लिख देते हैं, कॉसेक साइन का उल्टा है, आप एच अपॉन पी लिख दीजिए, उसके बाद सेक कॉस का उल्टा मीन्स एच अपॉन बी, उसके बाद last cot is B upon P. Okay, value put करता हूं मैं यार कि अभी आप साइन ना टेक करिएगा कि प्लस या माइनस, अभी सारे सारे आप कॉमन ऐसे लिख दीजिए, पॉजिटिव साइन लगा के आखिर में हम लोग जो है साइन चेंज करेंगे, वो बेटर रहेगा। तो P is root three upon two, P upon B root three upon one, H upon P, इसी को सीधे पलट देते हैं, साइन को ज़्यादा बेटर रहेगा। सेक के अकॉर्डिंग कितना हो जाएगा, एच, एच कितना है टू और बी कितना है is one, same as cot is a reciprocal of the tan. तो वैल्यू मैंने पुट कर दी है, लेकिन अभी मैंने इस चीज़ को यूज़ नहीं किया है जो यहाँ बोला जा रहा है कि x lies in the third quadrant. तो अब आइए थर्ड क्वाड्रेंट में, थर्ड क्वाड्रेंट में मैंने बताया था कि टेन और कॉट पॉजिटिव होता है, बाकी सब निगेटिव होता है। तो टेन और कॉट को आप पॉजिटिव कर दीजिए, ये स्टेप सही रहता है लास्ट में अप्लाई करना, ठीक है। तो sine negative, cosec negative, sec negative, tan और कॉट पॉजिटिव, बस हो गया आंसर। तो इस मेथड से अगर लगाएंगे लास्ट में आप अगर जो है साइन टिक करेंगे वो ज़्यादा आपके लिए कंफर्टेबल रहेगा। चलिए स्टार्ट करते हैं सेकंड क्वेश्चन।
तो अब स्टार्ट करते हैं सेकंड क्वेश्चन। तो सेकंड क्वेश्चन भी सेम है फर्स्ट क्वेश्चन के जैसे ही लगाएंगे। साइन एक्स यहाँ गिवन है जैसे three upon five, x is lies in the second quadrant. तो मैंने बोला था कि स्टार्टिंग में आप इस चीज़ को टिक ना करिए, अभी आप सिर्फ ट्रायंगल बना के फाइव रेशियो जो बचे हैं आपके वो उसको लिख लीजिए। तो पहले मैं क्या करता हूँ, ट्रायंगल बना लेता हूँ। बेसिक मेथड, एंगल कितना है एक्स, तो साइन इज इक्वल टू हम लोग जानते हैं इज पी अपॉन एच, तो P is three, H is five. तो सबसे पहले मैं यहाँ लगाता हूँ पाइथागोरस थ्योरम, जिससे मैं निकाल लेता हूँ बेस। तो क्या जानते हैं, H square is equal to P square plus B square. मुझे बी निकालना है तो B square is equal to H square minus P square. H is five square, P is three square, twenty five minus nine is sixteen, then the B square is equal to sixteen and the B is fourth. तो मुझे बेस मिल चुका है इज फोर। अब आपको जो जो क्वेश्चन में पूछा गया है उसको निकाल लेते हैं। तो पूछी गई है अदर फाइव ट्रिग्नोमेट्रिकल रेशियोज, जिसमें से पहला हो जाएगा कॉस एक्स, फिर हो जाएगा टेन एक्स, और फिर आप लिख सकते हैं कॉसेक एक्स, और फिर सेक एक्स, कॉट एक्स। ये मैं आपने नोट कर लिए। उसके बाद देखिए कॉपी साथ में रखिए, नोट करते रहिए, अभी आपको एक्सरसाइज पूरी एक्सरसाइज आ जाएगी, नोट करते रहिए। P cos is B upon H, tan P upon B, cosec H upon P, sec is H upon B and the cot B upon P. अब मैं निकालता हूं values. Cos is three upon base, या base is four, tan P upon B is three upon four, cosec is H upon P, यानी रेसिप्रोकल ऑफ द साइन, आप उसको पलट दीजिए। Sec is reciprocal of the cos, आप कॉस को पलट दीजिए। Cot is reciprocal of the tan, आप tan को पलट दीजिए, ज़्यादा कंफर्टेबल रहेगा आपके लिए। इतना हो जाने के बाद अब मैं यूज करता हूं क्वाड्रेंट को। क्वाड्रेंट कौन सा है, इज सेकंड क्वाड्रेंट, और हम लोग जानते हैं सेकंड क्वाड्रेंट में ओनली साइन पॉजिटिव और कॉसेक पॉजिटिव, या कि A S T C, A S T C याद कर लीजिए, A S T C is all sine tan cos, या कि कॉस है तो सेक भी पॉजिटिव होगा, टेन पॉजिटिव है तो कॉट भी पॉजिटिव होगा, साइन पॉजिटिव है तो कॉसेक भी पॉजिटिव होगा, ऑल है तो सभी हो गए। अब क्या करेंगे, साइन लगाएंगे यहाँ पे पॉजिटिव या निगेटिव। तो सेकंड क्वाड्रेंट में साइन पॉजिटिव, साइन के साथ साथ कॉसेक भी पॉजिटिव हो जाएगा। मीन साइन तो ऑलरेडी यहाँ गिवन था, बचा कॉसेक, इनको पॉजिटिव करना है और बाकी सबको कर देना है निगेटिव। तो ये भी निगेटिव लिखेंगे, ये भी निगेटिव लिखेंगे, ये भी निगेटिव लिखेंगे और इसको निगेटिव लिखेंगे। तो आपको क्वेश्चन बिल्कुल क्लियर हो गया होगा। अब स्टार्ट करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन।
तो इस क्वेश्चन में third cot x is equal to three upon four, x is lies in the third quadrant. तो स्टार्टिंग में आप एंगल को ना यूज करिए, पोजीशन को आप सीधे सीधे ट्रायंगल बना के तीनों साइड पहले कवर करिए। तो यहाँ पे एंगल x है और cot is always equal to b upon p। तो b is 3, p is 4। और बाय पाइथागोरस मैं निकाल लेता हूं h, h square p square plus b square. P is 4, h और b is 3, तो कितना आ गया 16 प्लस 9 इज 25। तो h square is 25, so the h is 5। तो यहाँ 5 मैं नोट कर देता हूँ। अब मुझे क्या निकालना है, अदर रेशियोज। तो अदर रेशियो को स्टार्ट करते हैं साइन से। तो साइन x, उसके बाद cos x, tan x, cosec x, sec x, हो गए 5। कॉट तो ऑलरेडी दे रखा है यहाँ पे। तो sine is equal to p upon h, cos is equal to b upon h, tan is equal to p upon b, cosec is equal to reciprocal of the sine, तो मीन्स h upon p। इसे sec is reciprocal of the cos, यानी cos को पलट दीजिए h upon b। अब पुट करते हैं इनकी वैल्यूज। तो साइन के अकॉर्डिंग 4 upon 5 and the 3 upon 5 और tan is 4 upon 3 में इससे अकॉर्डिंग लिख रहा हूँ यहाँ पे। Cos is reciprocal of the sine is 5 upon 4, sec is reciprocal of the cos 5 upon 3। इतना हो गया, लेकिन ये साइन नहीं में टिक करें। अब देखिए यहाँ कौन से क्वाड्रेंट हो रहा है, थर्ड। तो थर्ड क्वाड्रेंट मीन्स ये फर्स्ट हुआ, ये सेकंड हुआ, ये थर्ड हुआ, ये फोर्थ हुआ। क्या मैं बताया, A S T C, A S T C, आपको बस याद रखना है। तो थर्ड में पॉजिटिव है टेन, और टेन पॉजिटिव मीन्स कॉट भी पॉजिटिव, यानी कि मुझे टेन ऑलरेडी कॉट तो यहाँ गिवन है, पॉजिटिव दे रखा है, मुझे सिर्फ टेन को पॉजिटिव करना है, बाकी सबको निगेटिव टेक कर लेना है। हो गया आंसर। सिंपल मेथड था, आपको क्लियर हो गया होगा। तो ठीक है, नोट करते रहिए। स्टार्ट करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो क्वेश्चन नंबर 4 एंड 5 ये सिमिलर क्वेश्चंस हैं फर्स्ट सेकंड थर्ड की तरह, वो आप क्वेश्चन लगा सकते हैं। लेकिन कोई डाउट हो तो आप मुझे मैसेज कर सकते हैं, मैं उसका सोल्यूशन यहाँ पे वीडियो को अपलोड कर दूंगा। अब आता है क्वेश्चन नंबर 6, ये थोड़े न्यू टाइप के क्वेश्चन हैं। इस क्वेश्चन को मैं न्यू वीडियो में पूरा क्लियर करूंगा, पूरा बेसिक बताऊंगा कि आखिर कैसे इन क्वेश्चन की वैल्यू निकाली जाती है इतनी हाई एंगल्स पे। तो इसलिए नेक्स्ट वीडियो का वेट करिए, वैसे इस पे अवेलेबल होने वाला है तो आप उसको देख सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में क्वेश्चन नंबर 6 के साथ।